अभी सेल फिलिंग पॉइंट में आपको बहुत महत्त पूंट बताने वाला हूं और मीरो थेरपी में बहुत कम लोगों को पताए कि हम खुद सेल्फ कुंडली पॉइंट कैसे लेंगे कुंडली पॉइंट मुल्टीपल फॉंक्शन है कुंडली के पॉइंट के माध्यम से हम हम अपनी पीनल ग्लैंट को स्टूमलेट कर सकते हैं कुंडली के माध्यम से हम अपनी इम्मिनुटी पावर को भी कर सकते हैं अपनी अध्यात्मिक पावर को भी स्ट्रॉन कर सकते हैं कुंडली सीधे सीधे आपके पीनल क्लैंट को स्टूमलेट करती है कुंडली आपके मू कहते हैं कि हमारी energy मुला धार चक्र में होती है और धीरे धीरे ये उपर के चक्रो तक जाती है और जब मुला धार की वर्जďा है हमारी सब तौप पर क्ली जाये तो वहां हमें कहते हैं कि हम तीसे दुनिया की में जा सकते हैं तो इसी चीज़ को कुंडली का पॉइंट बोलते हैं जिसको हम सेल्फ ले सकते हैं बच्चों को सिखा सकते हैं और अपनी मेमोरी पर काम कर सकते हैं अपने थर्ड लेवल की आई को खोल सकते हैं बहुत यूश्फूल है साइंटिफिक है और कहते कि हनुबान जी ने इस पर अ बैठते हैं और उनकी मेमोरी बहुत सार्प रहे तो हम सीखेंगे वीरासंग के माध्य हम से कुंडली को कैसे करें तो आप देखेंगे कि जब से जब भी आपको कुंडली का पॉइंट लेना हो सबसे पहले आप अगर जुराब पहने हैं तो उतार दीजिए तो कि आपकी ए आसन बोलते हैं वीरासन बोलते हैं अगर आपको बैठने में तिक्कत हो तो दिवार के साहरे आजपोस की टेवल कुर्सी पकड़के बैठ सकते हैं और नहीं तो आप ऐसे करकर कमर सीधी करकर यह जो एड़ी है यह जो एड़ी है आपकी टेल बोन पर लगनी चाहिए और एक दो दी चार पाच छे साथ आठ नो दस यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा उननीस बीच तो यह बेज सेकेंड की कुण लिए फिर आप खड़े हो जाएंगे फिर आज हमने ट्रस करेंगे इस तरीके से हैं जब आपको बीज सेकेंड की तीन बार लेन नहीं है तो फिर बीच सेकेंड के बाद फिर दुवारा से उसी प्रॉसेस प्रॉसेस में फिर चली जाएंगे तो यह जो आपकी एडी है इस एडी का प्रेशर आपकी कुंडली के पास जानना चाहिए एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दैस ग्यारा बारा तेरा चौ करेंस आप 20 सैकेंड का प्रेक्षा चल लगे है आप 20 सैकेंड का करिए और शैकंड की तो 60 सेंट कर टेंड कर यह और आब गुगल पर देखी है वीर आसन दूंकि वीर का आसन उसली सभल T कही जाते हैं तो वीर आसन वहां से निकल कर आया और हनुमान जी इस इसी आशन में बैठते हैं आप देखेंगे गधा अपने हाथ में लेकर एड़ी को यहां लगा कर और एक पैर आगे रखेंगे यह हनुमान आसन भी है तो यह आपकी मेमोरी पर काम करेंगा आपकी पीनल ग शे सेकिंड से लेकर चाली सेकिंड तक आप बैठ सकते हैं अगर आपको बैठने में तकलीफ है तो आजू-बाजू में कुछ रख लीजिए पकड़ने के लिए दीवार लगा लीजिए या दीवार के साहरे बैठिए तो आप आराम से इसको कर पाएंगे और कभी अगर आपको ज्यादा तकलीफ है पैरों में दर्द है तो एक पैर से एक बर कर लीजिए दूसरे पैर से दूसरे बर कर लीजिए तो दोनों पैरों से भी आप बदल बदल कर सकते हैं और लेकिन कंडिशन ये कि कमर सिधी रहेगी तो उतना उसका इफेक्ट जादा हो तो उर्जन नीचे से उपर जानी शुरू हो जाएगा और यही हम चाहते हैं नीरो थरपी में कि हम पीनियल ग्लैंड को कैसे स्टूमलेट करें तो जहां पर भी कुंडली पॉइंट आता है सेल्फ लेने की बात आती है आप वीरा सिंग की मदद से सेल्फ कुंडली ले सकते है् यह बहुत यूस्फुल है बहुत सारे लोगों को वी पता नहीं की सेल्फ कुंडली पॉ masterpiece ले सकते हैं तो इस वीडियो के मादियम से आपलों कोने शीखा कि हम सेल्फ कुंडली का पॉइंट कैसे लें अगर कोई भी डाउट लेए तो youtube पर जाकर वी वीरासन सर्च आपको उसमें हर छोटी छोटी भारी की पता लग जाएगी कि हमें कहा प्रेशर कितनी देर कैसे बैठ सकते हैं और कैसे अगर आपको कोई तकलीफ है तो किन चीजों के मदद से आप ऐसे बैठ सकते हैं तो कुंडली का पॉइंट आप लिए पीनल ग्लैंड को स्टुमिलीट करने का पॉइंट है धन्यवाद